C B C test कैसे चेक करें, इसके ऊपर पूरी वीडियो है, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग, काफ़ी ज़्यादा डिटेल वीडियो होने वाली है, because एक एक पॉइंट पे अपन डिटेल में बात करने वाले हैं। तो अगर आप पहली बार इस चैनल पे आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, because ऐसे कंटेंट रेगुलर आते रहता है। तो first of all what is C B C? C B C एक प्रोफाइल है जिसके अंदर बंच ऑफ test आते हैं, जैसे कि आपको हीमोग्लोबिन मालूम चल जाएगा, आर बी सी काउंट मालूम चल जाएंगे, red blood cell count, P C V count मालूम चल जाएंगे, डब्ल्यू बी सी काउंट मालूम चल जाएंगे, पॉलीमर्स मालूम चल जाएंगे, लिम्फोसाइट मालूम चल जाएंगे, बेसोफिल्स मालूम चल जाएंगे, इओसिनोफिल्स मालूम चल जाएंगे और प्लेटलेट काउंट मालूम चल जाएंगे। ये बेसिक जो डॉक्टर देखता है एक सी बी सी में, उसके ऊपर बात है। तो first of all what is H B, haemoglobin. तो हीमोग्लोबिन आपके शरीर के अंदर कितने ग्राम आपका खून है ये बताता है। अगर आप एक मेल हैं तो आपका तेरह ग्राम से लेके सोलह सत्रह ग्राम तक हीमोग्लोबिन होना चाहिए, और अगर आप एक फीमेल है तो साढ़े ग्यारह ग्राम से पंद्रह ग्राम के समथिंग आपका हीमोग्लोबिन लेवल होना चाहिए। अगर इससे कम है तो आप एनीमिया के दायरे में इंटर हो जाते हैं। अगर आपका दस से ऊपर है तो आप नहीं होंगे, पर दस से कम है तो डेफिनेटली आप एनीमिया के लेवल में आ जाएंगे। आर बी सी, अब आर बी सी क्या है? R B C red blood cell है। अगर रेड ब्लड सेल की मात्रा आपके शरीर में कम हो गई तो रेड ब्लड सेल के अंदर हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होता है, तो हीमोग्लोबिन की मात्रा भी ऑटोमेटिक कम हो जाएगी। अगर आपके शरीर में आर बी सी काउंट बिल्कुल नॉर्मल है और एच बी कम है या पी सी वी कम है तो आपको विटामिन बी ट्वेल्व की कमी भी हो सकती है और ज़्यादा भी हो सकता है आपके शरीर में। तो ये आर बी सी का काम है। What is W B C? तो W B C white blood cells होते हैं। ये आपकी बॉडी की एक तरह से बोल सकती है इम्यूनिटी है, लड़ने की पावर है। अगर कोई भी वायरस, बैक्टीरिया और एलर्जिक इन्फेक्शन आपके शरीर के अंदर इंटर होता है तो डब्ल्यू बी सी का काम है कि बेसिक लेवल पे उससे लड़ना और उसको शरीर से बाहर करना, ये डब्ल्यू बी सी का काम है। अब डब्ल्यू बी सी की वैल्यू अगर मैं बताऊं तो चार हज़ार से बारह हज़ार तक होना चाहिए। अगर इससे ज़्यादा है तो आपकी डब्ल्यू बी सी काउंट अगर इससे ज़्यादा है चौदह हज़ार तेरह हज़ार से, तो आपको शरीर में इन्फेक्शन चल रहा है, तभी तो इतनी सारी डब्ल्यू बी सी क्रिएट हुई है, वो किसी न किसी वायरस, बैक्टीरिया इनसे लड़ रही होगी। और अगर आपकी डब्ल्यू बी सी कम है तो आपको फिर भी इन्फेक्शन है, इतना पावरफुल बैक्टीरिया वायरस है जो आपकी डब्ल्यू बी सी को हरा रहा है, तभी वो जा रही है, आपकी डब्ल्यू बी सी कम हो रही है। तो अगर आपकी डब्ल्यू बी सी कम हो रही है तो भी इन्फेक्शन है, बढ़ रहा है इन्फेक्शन, और डब्ल्यू बी सी बढ़ रहा है तो तो वो लड़ ही रहा है एक तरह से देखा जाए। अब इसके सब पार्ट्स होते हैं, पॉलीमर्स, लिम्फोसाइट्स, इओसिनोफिल्स और बेसोफिल्स। अब ये क्या है, मोनोसाइट्स भी होते हैं इसके अंदर। तो अगर आपको पॉलीमर्स बढ़ रहे हैं तो आपको वायरल इन्फेक्शन है। अगर पॉलीमर्स की वैल्यू सत्तर से ज़्यादा है, सेवेंटी से ज़्यादा है तो आपको वायरल इन्फेक्शन है। लिम्फोसाइट्स बढ़ रहे हैं तो आपको लिम्फोसाइट अगर आपके बढ़ गए, मतलब चालीस पचास से ऊपर चले गए, तो आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। इओसिनोफिल्स आपको एलर्जिक इन्फेक्शन बताते हैं। अब लास्ट बात करते हैं हम प्लेटलेट काउंट की। What is platelet count? Platelet count आपकी बॉडी में कहीं पे भी घाव होता है, वहाँ पर ब्लड निकलने की जितनी भी संभावना होती है, वहाँ पर ब्रिज बनाने का काम Platelets करते हैं। मतलब अगर आपको इस उंगली में यहाँ पर चोट लगी लग गई, खून बह रहा है, तो थोड़ी देर बाद वो बंद हो जाता है और वहाँ पर एक परत आ जाती है, वो Platelets होते हैं। वो Platelets कवर करते हैं, एक ब्रिज बनाते हैं ताकि अंदर का जो खून वो बाहर नहीं निकले, because खून के अंदर ही ऑक्सीजन होता है, ऑक्सीजन हर पार्ट में पहुंचता है, शरीर में पहुंचता है, दिमाग में पहुंचता है। ऑक्सीजन की वजह से ही एक एक चीज़ चल रही है। हीमोग्लोबिन क्या कैरी करते हैं? हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन कैरी करता है। हीमोग्लोबिन क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि जितना ज़्यादा हीमोग्लोबिन रहेगा उतना आपका ऑक्सीजन हर एक पार्ट में पहुंचेगा, और हर एक पार्ट में पहुंचेगा तो वो उतनी अच्छी तरीके से काम करेगा। तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है। तो Platelets अगर आपके डाउन हो रहे हैं तो आपको डरने की बात है, because अगर आपके अंदर कोई भी चोट वोट लगी तो वहाँ पर ब्रिज नहीं बन पाएगा, मतलब खून बहेगा शरीर में। अगर आपको चोट लगी तो आपका खून बहना चालू हो जाएगा, बंद नहीं होगा, because platelets आपके कम होने। Platelets डेढ़ लाख से चार लाख के बीच में होने चाहिए। अगर इससे ज़्यादा है तो आपको फिर कुछ और प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। ये मैं आपको बता रहा हूँ, ये ये प्रॉब्लम हो सकती है। और कम है तो आपको डेंगू हो सकता है, मलेरिया हो सकता है, because इसके अंदर भी Platelets गिरते हैं भयंकर तरीके, जिसकी दस दस हज़ार भी रह जाते हैं। और Platelets गिरने पर आपको पेट दर्द होगा भयंकर वाला, और घुटनों पाँव दर्द होंगे। तो ये है सीबीसी चेक करने की आपको पूरी डिटेल दे दी है मैंने, ये ऐसे सीबीसी चेक होता है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। ऐसा ही कंटेंट और देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिएगा। Thank you so much.